कोरोना वायरस के संक्रमण की स्थिति इस प्रकार है। विगत 24 घंटों में संक्रमण के 4603 नए प्रकरण सामने आए हैं। इस समय प्रदेश में एक्टिव इन्फेक्शन के केसेस की कुल संख्या उनचास हजार सात सौ नौ है। जो लोग पूर्णतः उपचारित होने के पश्चात डिस्चार्ज किए जा चुके हैं, उनकी संख्या इस समय बढ़कर के अट्ठासी हजार सात सौ छियासी हो गई है। संक्रमित व्यक्तियों में से अभी तक कुल 2280 लोगों की मृत्यु हुई है। कल प्रदेश में सतासी हजार दो सौ चौदह सैंपल्स की जांच की गई और जो पहले के बैकलॉग थे थोड़े सैंपल्स का पोर्टल पर अपलोड किया गया। इस प्रकार अब तक प्रदेश में पैंतीस लाख एक हजार एक सौ सत्ताईस सैंपल्स की जांच की जा चुकी है। पूल टेस्ट के अंतर्गत पाँच पाँच सैंपल के 2990 पूल लगाए गए और इनमें 435 पूल्स में पॉजिटिविटी देखी गई। 10-10 सैंपल के एक सौ उन्यासी पूल लगाए गए और इनमें 29 में पॉजिटिविटी देखी गई। प्रदेश में जो उनचास हजार सात सौ नौ एक्टिव केस हैं, उनमें से अब बाईस हजार चार सौ आठ होम आइसोलेशन में है। आप जानते हैं कि जो लोग संक्रमण से संक्रमित होते हैं, कोरोना वायरस के संक्रमण से ग्रस्त होते हैं, उनमें से अधिकांश लोग लक्षण विहीन होते हैं और लक्षण विहीन लोगों के लिए होम आइसोलेशन का भी एक विकल्प है। वे अपने घर पर रह कर के ही, अगर उनके घर पर दो शौचालय है, वो अलग से रह सकते हैं, बाकी के घर वालों से उनका बिल्कुल अलग कमरा हो, तो उन्हें घर पर ही रह कर के स्वास्थ्य लाभ करने की अनुमति दी जाती है। और अब तक होम आइसोलेशन में तैंतालीस हजार एक सौ एक लोग जा चुके हैं, जो घर पर रह कर के ही संक्रमित होने के पश्चात उन्होंने वहीं स्वास्थ्य लाभ का विकल्प चुना है। और इनमें से बीस हजार तीन सौ अंठानवे स्वस्थ भी हो चुके, इनमें से बीस हजार तीन सौ अंठानवे स्वस्थ हो चुके और अब इस समय बाईस हजार चार सौ आठ लोग होम आइसोलेशन में इस समय हैं, वर्तमान में हैं।